जय माता दी दोस्तों, मृत्यु कैसी भी हो, काल या अकाल, उसकी प्रक्रिया छह माह पूर्व ही शुरू हो जाती है। छह माह पूर्व ही मृत्यु को टाला जा सकता है। अंतिम तीन दिन पूर्व सिर्फ देवता या मनुष्य के पुण्य ही मृत्यु को टाल सकते हैं। यह याद रखना चाहिए कि मृत्यु का एहसास व्यक्ति को छह माह पूर्व ही हो जाता है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं मृत्यु से पूर्व मिलने वाले कुछ संकेत। ज्योतिष शास्त्र में मनुष्य शरीर के सात चक्र बताए गए हैं। पहला चक्र है मूलाधार चक्र, जो लिंग के नीचे रीढ़ में मौजूद होता है। दूसरा स्वाधिष्ठान चक्र, जो लिंग से चार उंगल ऊपर है। तीसरा मणिपुर चक्र, जो नाभि में स्थित है। चौथा अनहत चक्र, जो हृदय में स्थित है। पांचवा विशुद्ध चक्र, जो कंठ में स्थित है। छठा आज्ञा चक्र, जो भ्रिकुटी में स्थित है। और सातवां चक्र, जो कि सिर की चोटे वाले स्थान पर स्थित होता है। पुराणों में वर्णित है कि मृत्यु के आहट सबसे पहले मस्तिष्क में नहीं बल्कि नाभि में होती है, यानी पहली आहट नाभि के चक्र पर महसूस की जा सकती है। यह नाभि चक्र एक दिन में ही नहीं टूटता, इसके टूटने की क्रिया लंबे समय तक जारी रहती है और जैसे जैसे चक्र टूटता जाता है, मृत्यु के करीब आने के दूसरे कई लक्षण महसूस होने लगते हैं। समुद्र शास्त्र में उल्लेखित है कि जब मृत्यु आती है तो हथेली में मौजूद रेखाएं अस्पष्ट और इतनी हल्की दिखाई देने लगती है कि उसे देख पाना मुश्किल होता है। जिस व्यक्ति की मृत्यु हो रही है उसको अपने आसपास कुछ सायों के मौजूद होने का एहसास रहता है। ऐसे व्यक्तियों को अपने पूर्वज और कई मृत व्यक्ति नजर आते हैं। स्वप्न शास्त्र में वर्णित है कि सपने कई बार भविष्य में होने वाली घटनाओं का भी संकेत देते हैं। वहीं Garud Puran में उल्लेखित है कि जब बिल्कुल मौत करीब आती है तो व्यक्ति को अपने करीब बैठा इंसान भी नजर नहीं आता। ऐसे समय में व्यक्ति के यम के दूत नजर आने लगते हैं और व्यक्ति उन्हें देखकर डरता है। इसीलिए जब तक जीवन चक्र चलता रहता है तब तक सांसें सीधी चलती रहती हैं, लेकिन जब किसी व्यक्ति की मृत्यु करीब आ जाती है तो उसकी सांसें उल्टी चलने लगती हैं। जब किसी नशा, रोग, अत्याधिक चिंता, अत्याधिक कार्य से भीतर के सभी स्नायु, नाड़ी आदि कमजोर हो जाते हैं। यह ठीक उसी तरह है कि हम किसी इमारत के सबसे नीचे की मंजिल को खोद दें।
ऐसे व्यक्ति की आंखों के सामने बार-बार अंधेरा छा जाता है। उठते समय, बैठते समय या सफर करते समय अचानक आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है। यदि यह लक्षण दो तीन सप्ताह तक बने रहें तो तुरंत ही योग, आयुर्वेद और ध्यान की शरण में जाना चाहिए या किसी अच्छे डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। माना यह भी जाता है कि इस अंधेरा छा जाने वाले रोग के कारण उस चांद में भी दरार जैसा कुछ नजर आने लगता है। जिन लोगों की मृत्यु एक माह शेष रह जाती है, वे अपनी छाया को भी स्वयं से अलग देखने लगते हैं। कुछ लोगों को तो अपनी छाया का सिर भी नहीं दिखाई देता। आयुर्वेद के अनुसार मृत्यु से सबसे पहले मानव शरीर में अजीब सी गंध सी आने लगती है। इसे मृत्युगंध कहा जाता है। यह किसी रोगादि, हृदयघात या मस्तिष्कघात आदि के कारण उत्पन्न होती है। यह गंध किसी मुर्दे की गंध की तरह ही होती है। बहुत समय तक किसी अंदरूनी रोग को टालते रहने का परिणाम यह होता है कि भीतर से शरीर लगभग मर चुका होता है। आंखों की कमजोरी से संबंधित एक और लक्षण बताया गया है कि व्यक्ति को दर्पण में अपना चेहरा ना दिखकर किसी और का चेहरा दिखने का भ्रम होने लगता है। सांस लेने में और छोड़ने की गति भी तय करती है कि मनुष्य का जीवन कितना शेष है। कहते हैं कि जो व्यक्ति की सिर्फ दाहिनी नासिका से ही एक दिन और रात निरंतर श्वास ले रहा है तो यह किसी गंभीर रोग के घर कर जाने की सूचना देता है। यदि इस पर वह ध्यान नहीं देता तो तीन वर्ष में ही उसकी मृत्यु तय है। इसके अलावा जिसके मल, मूत्र और वीर्य एवं छींक एक साथ ही गिरते हैं, उसका जीवन एक वर्ष ही शेष है। इसके अलावा आखिरी कारण यह भी बताया गया है कि हाथ से कान बंद करने पर किसी भी प्रकार की आवाज़ सुनाई ना दे और अचानक ही मोटा शरीर दुबला और दुबला शरीर मोटा हो जाए तो एक माह में मृत्यु हो जाती है। सामान्य तौर पर व्यक्ति जब अपने आप कान पर हाथ रखता है तो उन्हें कुछ आवाज़ सुनाई देती है, लेकिन जिस व्यक्ति का अंत समय निकट होता है उसे किसी भी प्रकार की आवाज़ें सुनाई देना बंद हो जाती हैं।
तो दोस्तों, अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही हिंदू धर्म से जुड़े तथ्य और उनके कारण जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले सभी वीडियोस आप तक पहुंचते रहें।